अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही मज़ेदार से swiss roll की रेसिपी लेकर आई हूँ। बेकरी से ज़्यादा अच्छे आप घर में बना के तैयार कर सकते हैं, बहुत ही मज़ेदार बनते हैं ये swiss roll. और इसको हम बना रहे हैं स्ट्रॉबेरी फ्लेवर में। इसके साथ मैं आपको बनाना बताऊँगी बटर icing. तो आज ये हम बटर icing के साथ बना रहे हैं, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। इससे आने वाली मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने लिए हैं अंडे पाँच अदद, रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। इसके अंदर हम ऐड कर देंगे पिसी हुई चीनी 50 ग्राम्स के बराबर। अगर आप इसको कप में मेजर करेंगे तो वन थर्ड कप के बराबर है ये। और इसको हम इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से बीट करना स्टार्ट करेंगे। तो तकरीबन तीन से चार मिनट लगेंगे इसको बीट करने में। आपको हो सकता है ज़्यादा टाइम भी लग सकता है इसको बीट करने में, लेकिन आपने इसको इतना बीट करना है कि ये थोड़ा फ्लफ़ी हो जाएगा और वॉल्यूम में डबल हो जाएगा। तो देखिए बीट हो चुका है अच्छी तरीके से, ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे वनीला एसेंस वन टीस्पून के बराबर और इसको मिक्स कर लेंगे। बस हल्का सा ही मिक्स करना है। और इसको मिक्स करने के बाद इसके जो ब्लेड्स हैं वो हम हटा देंगे। अब इसके अंदर हमें मैदा ऐड करना है 50 ग्राम्स के बराबर। कप में मेजर करेंगे तो ये आधा कप के बराबर है, लेकिन आधा कप में से आपने क्या करना है, वन टेबलस्पून को माइनस कर देना है। तो हल्के हाथ से आपने मैदा इसके अंदर फोल्ड करना है। और जो swiss roll होता है थोड़ा सा फ्लैट बनता है, तो इसके अंदर हम लोग अंडे ज़्यादा ऐड करते हैं, बाकी चीज़ें जो होती हैं थोड़ी कम क्वांटिटी में होती हैं। और जो cake का जो बैटर बनता है ना उससे थोड़ा सा डिफरेंट होता है ये, मतलब इसमें अंडों की क्वांटिटी ज़्यादा होती है, बनता तो उसी तरह से है, बस अंडों की क्वांटिटी ज़्यादा है ताकि इसके अंदर थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए इसके साथ, ताकि हम इसको रोल वगैरह बना सकें। अच्छा, यहाँ पे मैंने एक बड़ी ट्रे ले ली है, इसका साइज़ है एलेवन बाय फोर्टीन है इसका साइज़। इसको आपने बटर पेपर लगा के अच्छे से ग्रीस कर देना है और बटर पेपर ज़रूर लगाइएगा ताकि आपको ये cake निकालना आसान हो, क्योंकि बहुत फ्लैट सा बनता है ये cake. तो इसके ऊपर हम सारा बैटर ऐड कर देंगे और इसको आपने इवनली स्प्रेड कर देना है, फैला देना है अच्छी तरीके से, और इसको आपने पैलेट नाइफ़ की मदद से फैला देना है। और ये काम आपने ना जल्दी जल्दी करना है। और ओवन को भी मैंने ऑन कर दिया था 180 डिग्री पे, और इसको सिर्फ आपने 10 मिनट के लिए ही प्री हीट करना है, ज़्यादा नहीं प्री हीट कीजिएगा ओवन को। मैं हर baking के अंदर प्री हीट करती हूँ सिर्फ 10 मिनट के लिए ही। अब देखें इसको मैं लेवल कर रही हूँ, आपने बिल्कुल लेवल कर देना है, कहीं से ऊपर नीचे नहीं होना चाहिए, ताकि जो हमारा cake बन के तैयार हो, इसका swiss roll का जो स्पंज बन के तैयार हो वो भी इवन ही बन के तैयार हो। तो हल्के हाथ से बस आपने इसको स्प्रेड कर देना है। और इसको हम बेक करेंगे 180 डिग्री पे ही 10 से 15 मिनट के अंदर बन के तैयार हो जाता है। 12 मिनट के अंदर आप जाके चेक कर लीजिएगा तो ये बेक हो चुका होगा।
तो देखिए swiss roll हमारा बेक हो चुका है। अब इसको हम ठंडा कर लेंगे कम्प्लीटली और ठंडा करने के बाद ही इसके ऊपर काम स्टार्ट करेंगे। तो जितने ये ठंडा हो रहा है हम बना लेते हैं बटर icing. तो इसके लिए मैंने बटर लिया है हंड्रेड ग्राम्स के बराबर और इसके अंदर हम icing शुगर यूज़ करेंगे वन फिफ्टी ग्राम्स। तो हमने क्या करना है, बटर जो है हमारा रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। इसके अंदर हमने वन वन टेबल स्पून करके ऐड करते जाना है icing शुगर को और हमने इसको बीट करते रहना है। तो आपने क्या करना है, बटर को बीट करना है, one tablespoon icing sugar add करेंगे, वो अच्छी तरीके से इसमें मिक्स हो जाए और थोड़ा फ्लफ़ी होने लगे। फिर उसके बाद आपने क्या करना है, one tablespoon icing sugar दोबारा से ऐड कर देनी है। तो इसी तरह से आपने one tablespoon one tablespoon करके ही ऐड करनी है, एक साथ ऐड नहीं कीजिएगा, नहीं तो क्या होता है वो अच्छे से मिक्स नहीं होती है और फिर खाते वक्त मुंह में ना चीनी का दाना महसूस होता है, जो बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता आइसिंग्स के अंदर। तो बहुत अगर स्मूथ आपको icing चाहिए तो आपने ऐसे ही करना है, इसको आपने वन वन टेबल स्पून करके ही ऐड करना है। और जब ये क्रीमी फ्लफ़ी हो जाएगा, बिल्कुल क्रीम की तरह फ्लफ़ी हो जाती है, तो जब तक आपने इसको बीट करना है जब तक आपकी जो icing शुगर है ख़त्म नहीं हो जाती। तो देखिए सारी icing शुगर मैंने इसके अंदर ऐड कर दी है और बस इसको हम लास्ट में बीट करेंगे अच्छी तरीके से। इसके अंदर वनीला एसेंस भी ऐड कर दिया है, जो भी आप फ्लेवर बना रहे हो वो फ्लेवर आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, वो एसेंस ऐड कर सकते हैं। इसको लास्ट में आपने अच्छी तरीके से बीट करना है, तो उसके बाद बस ये रेडी हो जाएगी। और अगर गर्मियों में आप बना रहे हैं, अगर थोड़ी सी रनी हो रही है तो आप इसको फ्रिज में रख सकते हैं ताकि थोड़ी सी स्टेबल हो, उससे आप काम कर सकें। तो देखिए कितनी अच्छी सिल्की स्मूथ बन के तैयार हुई है ये बटर icing. तो ये रेडी हो गई है। अब आ जाते हैं अपने स्पंज की तरफ, जो हमने swiss roll का स्पंज बनाया था। तो इधर एक बड़े साइज़ का मैंने बटर पेपर ले लिया है, इसके ऊपर हम इसको निकाल लेंगे। अच्छा, ये जो हमने स्पंज बनाया था ये मैंने तकरीबन पंद्रह मिनट के बाद चेक किया था, ये थोड़ा सा डार्क हो गया है। तो आप लोग दस से बारह मिनट के बाद चेक कर लीजिएगा, इस पर कलर नहीं आने दीजिएगा क्योंकि इतना थिन होता है ये बहुत ज़्यादा कड़क हो जाएगा। तो इस बात का ख्याल रखिएगा। तो फिफ्टीन मिनट्स में क्या हुआ, इसके किनारे थोड़े से हार्ड हो गए हैं, तो इसके जो किनारे हैं वो मैं निकाल लूँगी इस तरह से। आपने बस हल्का सा मैं कट कर रही हूँ, और अगर आप इसको टाइम से निकाल लेंगे तो फिर आपके किनारे जो हार्ड नहीं होंगे, तो आप इसको डायरेक्टली यूज़ कर लीजिएगा। तो मेरे थोड़े से हार्ड हो गए हैं, इस वजह से मैं निकाल रही हूँ, क्योंकि ये इतना डेलिकेट होता है और इतना पतला सा होता है, ये बहुत जल्दी बेक हो जाता है। तो आप बस टाइमिंग का थोड़ा ख्याल रखिएगा, और मैंने नहीं रखा था तो मुझसे ये मिस्टेक हो गई। तो देखिए रेडी हो गया है। और अब हम क्या करेंगे, बटर icing इसके ऊपर लगा लेंगे। swiss roll के ऊपर बहुत ज़्यादा हम icing यूज़ नहीं करते हैं और बटर icing तो वैसे भी बहुत कम ही लगाई जाती है। तो बस इसको मैं हल्का सा स्प्रेड कर रही हूँ, जैसे आप बटर लगाते हैं ना उतना ही आपने स्प्रेड करना है, बहुत मोटी लेयर नहीं लगानी है। तो देखिए बस इसके ऊपर मैं स्प्रेड कर दूँगी इस icing को अच्छी तरीके से। और आप लोग चाहें तो इसको फ्रेश क्रीम के साथ भी बना सकते हैं।
तो देखिए इसको मैंने लगा दिया। इसके बाद हम ले लेंगे स्ट्रॉबेरी जैम, आधा कप के बराबर है। इस जैम के अंदर मैंने टू टेबल स्पून ऐड किया था गर्म पानी और इसको मैंने थोड़ा सा लूज़ कर लिया है क्योंकि जैम थोड़ा सा थिक होता है, इसलिए हल्का सा लूज़ कर लिया ताकि स्प्रेड करना आसान हो। तो देखिए इसके ऊपर हम ये स्प्रेड कर देंगे क्योंकि हम स्ट्रॉबेरी फ्लेवर का बना रहे हैं। आप लोग इस रेसिपी के साथ और कोई सा भी फ्लेवर बना सकते हैं। इसको स्प्रेड कर दिया है। अब इसके बाद इसको हम रोल कर लेंगे। तो नीचे हमने बटर पेपर इसलिए ही रखा था ताकि इसको रोल करना आसान हो और इसी बटर पेपर के ऊपर ही हमने इसको टॉफ़ी की तरह बाद में पैक कर देना है। तो मैं आप, आगे आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस तरह से आपने हल्के हाथ से इसको रोल करना है। बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं कीजिएगा और बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं कीजिएगा कि इसकी जो आइसिंग है वो निकल के बाहर बाहर निकल आए। तो इस बात का ख्याल रखिएगा, हल्के हाथ से बस आपने इसको रोल करना है और इसके बाद बटर पेपर इसी के ऊपर आपने रैप कर देना है इस तरह से। तो देखिए, इस तरह से रैप करने के बाद आपने क्या करना है, दोनों तरफ टॉफ़ी की तरह इसको आपने पैक कर देना है, क्लोज़ कर देना है टाइटली और उसके बाद आपने इसको फ्रिज में रख देना है ताकि जो बटर आइसिंग इसके अंदर हमने लगाई है वो थोड़ी सी सेट हो जाए। तो तकरीबन मैंने 10 से 15 मिनट के लिए ही रखा था, ज़्यादा देर के लिए नहीं रखा था। फ्रीज़र में नहीं रखिएगा, मैंने इसको फ्रिज में रखा था। तो देखिए ये सेट हो गया है और अपने शेप में भी आ गया है। तो ये सेट हो जाता है, इसको थोड़ी देर रेस्ट देना ज़रूरी होता है। तो हम क्या करेंगे, इसके ऊपर लगा देंगे बटर icing और वही हमने करना है, बहुत मोटी लेयर नहीं लगानी, हल्की सी बस लेयर लगानी है इसके ऊपर बटर icing की। ये देखिए अच्छी तरीके से आपने बटर icing इसके ऊपर चारों तरफ लगा देनी है और इसको हम किस तरह से स्मूथ करेंगे वो भी मैं आपको बताती हूँ। अच्छी तरीके से एक लेयर लगा दीजिएगा बस, और मैं थोड़ा सा अनइवन ही लगा रही हूँ क्योंकि बाद में हम इसको स्मूथ कर लेंगे। तो देखिए इसको बस मैंने चारों तरफ लगा दिया है। अब इसको स्मूथ करने के लिए हमें चाहिए होगा बटर पेपर, या फिर आप कोई टिश्यू पेपर भी ले सकते हैं। तो इस तरह से एक स्ट्रिप ले लीजिएगा बटर पेपर की, इसको मैंने कट कर लिया था और देखिए किस तरह से मैं इसको स्मूथ करूँगी। इस तरह से आपने रखना है, इस शेप में इसको थोड़ा वी वाले शेप में रखना है। कवर करते हुए हल्के हाथ से आपने इसको इस तरह से अपनी तरफ ले लेंगे, खींच लेंगे तो ये सारा स्मूथ हो जाएगा। तो इसकी एक यही टेक्निक है, सब लोग इसी तरह से बनाते हैं। तो हमने अपने टीचर से इसी तरह से सीखा था। उसके बाद हमने क्या करना है, जो जैम हमारे पास था वो सारा हमने इसके ऊपर लगा देना है और इसको भी मैं अनइवन कर रही हूँ क्योंकि वही टेक्निक यूज़ करूँगी और उसी तरह से बटर पेपर से इसको स्मूथ कर लूँगी। तो आप लोग दोबारा से देख लीजिएगा किस तरह से मैंने इसको स्मूथ किया है। बस आपने बटर पेपर लेना है, इसके ऊपर रखना है और इसको अपनी तरफ खींच लेना है। तो क्या होगा, ये अच्छे से चारों तरफ लग भी जाएगा और बहुत ज़्यादा भी नहीं लगेगा और बहुत हल्का भी नहीं, और अच्छी तरीके से स्मूथ हो जाएगा क्योंकि राउंड चीज़ है, इसको आपको नाइफ़ से स्मूथ करने में मुश्किल होती है। तो देखिए सारा मैंने डाल दिया जैम इसके ऊपर। अब इसको मैं इसी तरह से पेपर से स्मूथ कर लूँगी। ये देखिए बहुत आसानी से ये लग जाता है इस तरह से, आइसिंग भी बहुत आसानी से लग जाती है। अब जो चारों तरफ जो जैम आया हुआ है एक्स्ट्रा, उसको हम हटा देंगे।
ये देखिए इस तरह से आपने नाइफ़ से इसको क्लीन कर देना है, एक्स्ट्रा जितना जैम है। उसके बाद क्या करेंगे, बटर पेपर हम हटा देंगे। ये थोड़ा सा गंदा हो गया, इसको आपने उठा लेना है और हटा के आपने काउंटर टॉप पे रख देना है। अब इसके ऊपर हम लगा देंगे डेसिकेटेड कोकोनट। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा स्प्रिंकल कर रही हूँ और काउंटर टॉप पे भी मैंने फैला दूंगी इसको अच्छी तरीके से, ताकि इसके ऊपर मैं इसको रोल कर सकूँ। तो रोल करने से आसानी हो जाती है, वो सारा इसके ऊपर चिपक जाएगा कोकोनट और आपके हाथों पे भी नहीं लगेगा, मतलब आइसिंग भी आपकी सिक्योर हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से आपने फैला देना है अच्छी तरीके से और इसके बाद इसको आपने इस तरह से रोल कर देना है। ये देखिए अच्छी तरीके से लगा दें। और कोकोनट इसके ऊपर थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में लगता है, तकरीबन एक से डेढ़ कप आप ले लीजिएगा। सारा तो नहीं लगेगा इसके ऊपर, लेकिन आपको इसके ऊपर इस तरह से लगाने के लिए थोड़ी ज़्यादा क्वांटिटी में चाहिए होगा ताकि अच्छी तरीके से आप इसको फैला के लगा सकें। तो ये देखिए रेडी हो गया है। अब इसको हम स्ट्रेट कर देंगे, कोकोनट को हम समेट लेंगे। उसकी कटिंग मैं आपको बता देती हूँ, इसको मैंने फ़ौरन ही कट कर लिया था। आप लोग चाहें तो इसको थोड़ी देर रखने के बाद भी कट कर सकते हैं। और इसको कट करते वक्त ध्यान रखिएगा, आपने बहुत ज़्यादा प्रेशर से इसको कट नहीं करना है, नहीं तो ये इसका शेप ख़राब हो जाएगा। तो आपने बहुत एहतियात से इसको कट करना है ताकि इसका शेप भी मेंटेन रहे और ये सही तरीके से कट भी हो सके। तो यहाँ पर ये वाली नाइफ़ से मुझे मुश्किल हो रही थी कट करने में, तो मैंने ब्रेड नाइफ़ ले ली थी। ब्रेड नाइफ़ से बहुत अच्छे से स्मूथली कट किया था ये। तो देखिए इसको मैंने ब्रेड नाइफ़ से कट किया है इस तरह से। तो ये देखिए कितने अच्छे माशाल्लाह से बन के तैयार हुए हैं ये swiss roll, बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हुए हैं। आप इसको रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तो इधर मैं आपको कट करके दिखा देती हूँ। तो और ये बहुत ही मज़ेदार बने थे, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एक बार बनाएंगे तो बार बार दिल चाहेगा आपका बनाने का। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो। सो व्यूअर्स, अगर आप लोगों को मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट ज़रूर किया करें, शेयर भी ज़रूर किया करें अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ। तो मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।